हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में एक नई जानकारी के साथ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि शुक्रवार धन के लिए माँ लक्ष्मी का दिन माना गया है। माँ लक्ष्मी अपनी अर्चना से जितना प्रसन्न होती हैं, उससे अधिक भगवान विष्णु की आराधना से खुश होती हैं। तो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कुछ उपाय जिन जिनको करने के बाद आप माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। इससे पहले यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। जल्दी धन पाने की इच्छा रखने वाले लोगों को शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करना चाहिए। इससे जल्दी ही सौभाग्य की प्राप्ति होती है। शुक्रवार के दिन शाम के समय घर के ईशान कोण यानी घर का उत्तर पूर्वी कोना अथवा पूजा स्थान में गाय के घी का दीपक जलाना चाहिए। ध्यान रखें, बत्ती में रुई की बाती के स्थान पर लाल रंग के सूती धागा हो और दीपक में थोड़ी सी केसर भी डाल दें। इसका प्रभाव तुरंत ही दिखने लगता है। इस दिन गरीबों को सफ़ेद वस्तु या खाद्य पदार्थों का दान करना चाहिए। यदि किसी अपाहिज भिखारी या गाय को भोजन करवा सकें तो सबसे अधिक शुभ रहेगा और जल्दी ही आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। शुक्रवार को तीन कुमारी कन्याओं को घर बुलाकर खीर खिलाएं तथा उन्हें दक्षिणा, पैसे तथा पीला वस्त्र देकर विदा करना चाहिए। इससे माता लक्ष्मी की कृपा जल्दी प्राप्त होती है। शुक्रवार को श्रीयंत्र का गाय के दूध से अभिषेक करें तथा अभिषेक किए हुए जल का पूरे घर में छिड़काव करें। इसके पश्चात श्रीयंत्र को कमल गट्टे के साथ अपनी तिजोरी में रख दें। जल्दी ही घर में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। शुक्रवार के दिन पीले कपड़े में पांच पीली कौड़ी तथा थोड़ी सी केसर एक चांदी के सिक्के के साथ बांधकर अपनी तिजोरी में रखनी चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में घर में धन आना शुरू हो जाता है और पुराने कर्जे भी समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, अब हम आपको ऐसे तीन उपाय बताने वाले हैं जिन्हें आप किसी भी महीने के प्रथम शुक्ल पक्ष से शुरू करके नियमित तीन शुक्रवार करेंगे तो माता लक्ष्मी की कृपा आपको जल्दी ही प्राप्त हो जाएगी। प्रत्येक दिन नित्य कर्म से स्नान आदि से निवृत्त होकर अपने घर के पूजा स्थान में घी का दीपक जलाकर माँ लक्ष्मी को मिश्री और खीर का भोग लगाएं। उसके बाद ओम श्रीम श्रीये नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। तत्पश्चात सात वर्ष की आयु से कम की कन्याओं को श्रद्धापूर्वक भोजन करवाएं। भोजन में खीर और मिश्री जरूर मिलाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जरूर प्रसन्न होंगी और आर्थिक परेशानी खत्म होगी। हो सके तो हर शुक्रवार को लाल या सफ़ेद कपड़े पहनने का प्रयास करें। हाथ में चांदी की अंगूठी या छल्ला धारण कर उसी समय चावल और शक्कर का किसी योग्य ब्राह्मण को दान करें।
एक बात ध्यान रखें, जब भी कोई रत्न पूजन करके आप धारण करते हैं तो उसी समय उस रत्न से संबंधित सामग्री का दान करना चाहिए। इससे रत्न संबंधी ग्रह की शुभता बढ़ जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।